Rakshabandhan के दिन मुख्यमंत्री निवास के सामने एक गवर्नमेंट ठेकेदार ने अपनी पत्नी के साथ सड़क पर धरना दे दिया है। इस ठेकेदार ने अपने धरने का वीडियो वायरल करते हुए कहा कि अगर आज शाम तक उनके किए कामों का भुगतान को लेकर कोई फैसला नहीं हुआ तो वह अपनी पत्नी के साथ आत्महत्या कर लेंगे, जिसकी जिम्मेदारी सरकार की होगी। वीडियो में वो ये कहते हुए भी दिख रहे हैं कि भुगतान करने के बजाय उन्हें थाने में भेजने और जेल में बंद करने की धमकी दी जा रही है।
मैं आज Rakshabandhan के उपलक्ष्य में अपनी पत्नी के साथ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी के बंगले के बाहर रोड पर बैठा हुआ हूँ और मेरी बात को बिल्कुल भी नहीं सुनी जा रही है और प्रशासन को बुला लिया गया है और मुझे समझाया जा रहा है कि आप बात को समझ जाइए, कल आ जाइए। और लगातार पीडब्ल्यूडी का अधिकारी 50-50 परसेंट रिश्वत की मांग करता है।
दरअसल ठेकेदार ने गुना और चिमच लोक निर्माण संभाग के लिए काम किया, जिसका भुगतान नहीं किया गया, जिसको लेकर उनका कहना है कि अधिकारी ध्यान नहीं दे रहे हैं और पिछले 18 महीने से उनके द्वारा किए गए काम का भुगतान नहीं हुआ है, जिसके लिए उन्होंने पहले भी मुख्यमंत्री को ज्ञापन दिया था, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। उसके बाद उन्हें मुख्यमंत्री निवास के बाहर अपनी पत्नी के साथ धरने पर बैठने के लिए मजबूर होना पड़ा। वहीं वीडियो सामने आते ही पूर्व मुख्यमंत्री Kamal Nath ने भी इस मामले पर ट्वीट कर शिवराज सरकार को घेरा और ट्वीट में उन्होंने लिखा, मध्य प्रदेश में चल रहा 50% राज अब सभी हदें पार कर गया है। ग्वालियर के एक ठेकेदार आज मुख्यमंत्री आवास के बाहर अपनी पत्नी सहित धरने पर बैठे हैं और उन्होंने आत्महत्या करने की चेतावनी तक दी दी है। उनका सीधा कहना है कि 50% कमीशन मांगे जाने के कारण वह पूरी तरह बर्बाद हो गए हैं और बार-बार आग्रह करने के बावजूद ना कोई अधिकारी और ना ही कोई मुख्यमंत्री उनकी बात सुन रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने लिखा कि जो मुख्यमंत्री अपने दरवाजे पर आए हुए व्यक्ति की फरियाद नहीं सुन सकता, उससे हम क्या ही उम्मीद रखें। उन्होंने कहा कि मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि 3 महीने बाद Congress पार्टी की सरकार बनेगी, तब इस 50% कमीशन राज में शामिल एक-एक व्यक्ति को दंडित किया जाएगा और मध्य प्रदेश के ईमानदार और अधिकारियों और ठेकेदारों के साथ न्याय होगा। इतना ही नहीं, Congress की तरफ से भी ट्वीट कर शिवराज सरकार पर जमकर वार किया गया। साथ ही उन्होंने ट्वीट पर लिखा, पीडब्ल्यू विभाग में 50% रिश्वत दिए बिना भुगतान नहीं हो रहा है। 50% रिश्वत नहीं देने पर भुगतान भी रोक लिया गया है। सुरक्षा राशि भी रात साता कर ली गई है। शिवराज जी, आपके 50% कमीशन राज का भांडाफोड़ हो गया है। अब जनता भ्रष्टासुर को जरूर हटाएगी। बता दें कि त्योहार के दिन मुख्यमंत्री निवास के बाहर धरने पर बैठे ठेकेदार के बाद विपक्ष लगातार शिवराज सरकार को घेर रही है और ट्वीट कर शिवराज सरकार पर जमकर निशाने साध रही है। लेकिन इन सब के बीच मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की तरफ से आधिकारिक तौर पर कुछ नहीं कहा गया। लेकिन अब देखना ये है कि पीड़ित ठेकेदार की गुहार की सुनवाई कब तक होती है।
बंगले के बाहर हम बैठे हुए हैं।